तो hello students, welcome back to our channel NEET Foundation class 9th and 10th। जितने भी न्यू स्टूडेंट्स आए हैं, you can do one thing. और क्या काम करना है, देखो वीडियो के नीचे इस तरीके से आपको Subscribe का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, उस पर आप क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद में साइड में देखेंगे तो बेल आइकन आपको दिखाई देगा। बेल आइकन पे क्लिक करके आप ऑल पे सिलेक्ट कर सकते हैं। इससे होगा क्या, हमारे जितने भी वीडियोज़ हैं वो सारे के सारी ऑन टाइम आपको मिलती रहेंगी, ठीक है। कोई भी वीडियोस आपकी बाई चांस छूटेगी नहीं, सारी के सारी आपको मिलती रहेंगी, ठीक है। एंड अगर जो भी हम वीडियो में कर रहे हैं, जो भी हम क्लास में पढ़ रहे हैं, अगर उसके हैंड रिटन नोट्स आपको चाहिए तो उसके लिए देखो आपको क्या करना है, हमारे Telegram Group को आप ज्वाइन कर सकते हैं। Telegram Group का नाम क्या है, NEET Foundation class 9th and 10th। So अगर आपको हैंड रिटन नोट्स चाहिए, डी पी पीज चाहिए, एम सी क्यूज़ चाहिए, सारी रिलेटेड इन्फॉर्मेशन अगर आपको चाहिए तो आप क्या कर सकते हो, हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। इस तरीके से आपको लोगो दिखाई देगा NEET Foundation, उस ग्रुप को आप ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से भी आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। इतनी चीज़ें आपको समझ में आई। अब देखो, अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लग रही हैं, आपको अगर सारे Lectures अच्छे लग रहे हैं, so you can also do one thing कि आप हमारी वीडियोस को लाइक कर सकते हैं। इससे होगा क्या, हमारे जितने भी वीडियोस, हमारा मोटिवेशन जो है वो इसी तरीके से बढ़ता रहेगा एंड इसी तरीके से आपके लिए वीडियोस जो वो हम डेली लेके आते रहेंगे, ठीक है। सो uh, आज की क्लास स्टार्ट करने से पहले let me introduce myself to you. My name is Sachina and I have done my masters in physics and इस चैनल पे मैं आपको फिजिक्स एंड Chemistry ये दोनों चीज़ें पढ़ाती हूँ, है ना। तो ये देखो, सो uh, आज की क्लास हम स्टार्ट करते हैं। आज हम क्या करने वाले हैं, देखो हम कंटिन्यू कर रहे हैं अपने Class 9th का Science का एक चैप्टर है, chapter number 3, atoms and molecules. यहाँ से हम पढ़ना स्टार्ट कर रहे हैं। तो केमिकल फॉर्मूला होता क्या है इसके बारे में देखते हैं पहले। तो देखो, the chemical formula of a compound is a symbolic representation of its composition, ठीक है। कि, कि किसी भी कंपाउंड का हम केमिकल फॉर्मूला लिखते हैं, उसका मीनिंग क्या हुआ कि वो किस चीज, किस किस एलिमेंट से वो बना हुआ है, उनका एक सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन होता है केमिकल फॉर्मूला, ठीक है। जैसे सिंपल है H two O, H two O ये हमारा क्या है, ये भी क्या है, हमारा केमिकल फॉर्मूला है। किसका है, हमारा वाटर है, वाटर के कंपाउंड का केमिकल फॉर्मूला क्या है, एच टू ओ, ठीक है। इसी तरीके से बहुत सारे हमारे केमी-, हमारे कंपाउंड्स होते, होते हैं, तो उनका हम केमिकल फॉर्मूला आज बनाना सीखेंगे, किस तरीके से केमिकल फॉर्मूला उनका बनाया जाता है। इसके लिए देखो आपके NCERT की बुक में एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल दे रखा है। क्या एग्जाम्पल दे रखा है, देखो जैसे imagine there is a octopus. Octopus के कितने हैंड्स होते हैं, एट, एट आर्म्स होती हैं उनकी, ठीक है। तो अगर एक ऑक्टोपस को हम शो कर देते हैं ओ से, ऑक्टोपस को हम किससे शो कर रहे हैं, ओ से। ये इमेजिन करना जैसे एक ऑक्टोपस जो है वो अपने वो क्या कर रहा है, ह्यूमन बींग्स के हैंड्स को पकड़ रहा है। अब देखो ऑक्टो को, ऑक्टोपस को अगर ह्यूमन बींग्स के के हैंड्स को पकड़ना है तो उसके दोनों हैंड्स पकड़ने के लिए कितने आर्म्स यूज़ करने पड़ेंगे ऑक्टोपस को, दो। ऐसे ही अगर ऑक्टोपस अपने सारे आर्म से ह्यूमन बींग्स के हैंड्स को पकड़े तो कितने ह्यूमंस हो सकते हैं, वो कितने हो सकते हैं, चार। कि भाई आठ अगर आर्म्स हैं टोटल तो चार ह्यूमंस होंगे, हर एक के लिए दो दो आर्म्स लगेंगे। तो अगर एक ऑक्टोपस है तो उसके लिए कितने ह्यूमंस होने चाहिए, चार। तो एक ऑक्टोपस, एक ऑक्टोपस के लिए कितने हैं, चार ह्यूमंस होने चाहिए। तो ये एक हमने बेसिक सा फॉर्मूला बना लिया जिससे हमें पता चलेगा कि कितने ऑक्टोपस के लिए कितने ह्यूमंस चाहिए। इसी तरीके से यहाँ पे वाटर को इसको वाटर पे इसको अप्लाई कर दो कि एक एक ऑक्सीजन मॉलिक्यूल के साथ में कितने हाइड्रोजन एटम्स होंगे, दो होंगे, ठीक है। तब क्या बनेगा, वाटर का कंपाउंड बनेगा, ठीक है। इतना अच्छे से समझ में आया देखो आपको। अब इसके बाद देखो नेक्स्ट हमें क्या देखना है, अगर आपको, हाँ ये अच्छे से समझेंगे, अगर आपको हम केमिकल कंपाउंड, केमिकल जो हमारा फॉर्मूला है उसको फॉर्म करना है, केमिकल फॉर्मूले लिखने हैं, तो उसके लिए आप क्या करोगे, ये वै ये टेबल आपको क्या करना है, लर्न करना है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो जैसे ऑक्टोपस का ही एग्जांपल लिया था कि एक ऑक्टोपस जो है कितने ह्यूमन बींग्स को होल्ड करके रख सकता है, चार, है ना। तो यहाँ पे हम ये कह सकते हैं कि ऑक्टोपस की कैपेसिटी कितनी है, चार है। ये जो कैपेसिटी है यहाँ पे कंपाउंड्स के उसमें क्या आ जाएगा, इसी को क्या बोला जाता है, वैलेंसी, ठीक है। जैसे कि कोई भी एलिमेंट जो है वो कितने दूसरे एलिमेंट्स को होल्ड करके रख सकता है, वो उसकी कैपेसिटी हो गई, वही उसकी क्या हो गई, वैलेंसी हो गई, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये चीज़ आपके बुक में लिखी भी है, कहाँ लिखी है देखो यहाँ पे ये रही। तो कंबाइनिंग पावर या यानी कि जो ये कैपेसिटी है किसी भी एलिमेंट की, इसको क्या बोलते हैं, उसकी वैलेंसी बोलते हैं। Valency can be use to find out how the atoms of an element will combine with the atoms. Valency से हम ये पता लगा सकते हैं कि कोई भी एलिमेंट जो है वो दूसरे एलिमेंट से किस तरीके से कंबाइन करेगा ताकि केमिकल कंपाउंड जो है वो बन सके, ठीक है। ये अच्छे से समझ में आया। अब देखो ये अच्छे से समझ में आया। अब हम क्या करना है, आपको यहाँ पे इस टेबल को अच्छे से लर्न कर लोगे। जैसे सोडियम का name of sodium, name of ion यहाँ पे उसका सिंबल है, सोडियम एन ए प्लस, ठीक है, एन ए प्लस। अब देखो आपको चार्ज ऊपर देखना है कि चार्ज क्या है, प्लस वन है, एक, एक ही पॉजिटिव चार्ज है, यानी कि हमारे सोडियम की वैलेंसी कितनी है, वन। ऐसे ही पोटेशियम है, पोटेशियम के ऊपर चार्ज कितना है, एक ही चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है ना। इसका मीनिंग क्या हुआ कि सोडियम की वैलेंसी कितनी है, वन है, ठीक है। ऐसे ही जैसे यहाँ पे सल्फेट है, सल्फेट हमारा पॉलीएटॉमिक आयन है, एस ओ फोर इस पूरे के चार्ज कितना है, माइनस टू चार्ज है, इनके दो नेगेटिव चार्जेस हैं। इसका मीनिंग क्या हुआ कि इसका सल्फेट की जो वैलेंसी है वो कितनी है, टू है। तो इतना आपको अच्छे से समझ में आया है ना, इतना अच्छे से समझ में आया। अब देखो इसी टेबल को यूज़ करके हम क्या करेंगे, अपने फॉर्मूले, CHEMICAL FORMULAE जो है वो बनाना सीखेंगे। यहाँ पे देखो, यहाँ पे फॉर्मूले बनाने के लिए आपको क्या करना है, कुछ रूल्स जो है वो फॉलो करने हैं। और वो क्या फॉलो करने हैं देखो, the valencies और charges on the ion must be balance. इसका मीनिंग क्या हुआ, देखो जो वैलेंसीज है यानी कि जो हमारे चार्ज हैं और charges on the ion, ion के ऊपर कितने चार्ज हैं, एक है, दो है, तीन है, कितने चार्जेस हैं, उनको हमें क्या करना पड़ेगा, बैलेंस करना पड़ेगा। यानी कि अगर एक पॉजिटिव चार्ज उस पर, उसके ऊपर एक पॉजिटिव चार्ज है तो हमें क्या करना पड़ेगा, उसे एक नेगेटिव चार्ज सप्लाई करना पड़ेगा ताकि वो एक दूसरे को कैंसिल करके बैलेंस हो सके, यानी कि हमारा एटम जो है वो स्टेबल हो सके। इतना अच्छे से समझ में आया कि एंड में हमें करना क्या है, अपने चार्ज को या अपने आयन को, जो भी हमारा एटम है उसको हमें स्टेबल करना है। अगर पॉजिटिव चार्ज है उसके ऊपर तो हमें नेगेटिव चार्ज सप्लाई करना पड़ेगा, और अगर उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है तो हमें एक, तो उस पर हमें नेगेटिव, एक उस पर हमें पॉजिटिव चार्ज सप्लाई करना पड़ेगा। इतना अच्छे से समझ में आया आपको। अब देखेंगे नेक्स्ट, देखोगे when a compound consist of a metal and a non metal, यानी कि एक हमारा कंपाउंड है उसमें एक मेटल है और दूसरा नॉन मेटल है, तो क्या कैसे फॉर्मूला लिखना है उसका, उसका फॉर्मूला हमें लिखना है, पहले मेटल आएगा एंड बाद में क्या आएगा, नॉन मेटल आएगा। जैसे एक एग्जांपल लिखो, आपके बुक में एग्जांपल है कैल्शियम ऑक्साइड। कैल्शियम ऑक्साइड, उसका नाम हमने क्या लिखा है, कैल्शियम ऑक्साइड। कैल्शियम क्या है, मेटल, एंड ऑक्सीजन यहाँ पे क्या है, नॉन मेटल, है ना। तो पहले मेटल आया फिर बाद में क्या आया, नॉन मेटल आया। इसी तरीके से सोडियम क्लोराइड, सोडियम और क्लोरीन से ये बना हुआ है, तो सोडियम क्या है, मेटल है, एंड क्लोरीन क्या है, नॉन मेटल है। तो पहले मेटल फिर बाद में नॉन मेटल। ऐसे ही कॉपर ऑक्साइड भी हो गया, आयरन सल्फाइड हो गया, ये सारे इन सब में क्या है, पहले ऑक्सी पहले मेटल है बाद में नॉन मेटल है, ठीक है। अब उसके बाद देखो, इन कम इन In compounds formed with polyatomic ions, the number of ions present in the compound is indicated by the enclosing the formula of ion in a bracket. ठीक है, इसका मीनिंग देखो क्या हुआ, अगर हमारा जो कंपाउंड है वो एक पॉलीएटॉमिक आयन से बना हुआ है, पॉलीएटॉमिक जैसे मान लो सल्फेट हो गया, कार्बोट कार कार क्या नाम है, कार्बोनेट हो गया है ना, ये सारी चीज़ें हैं, कार्बोनेट हो गया, इनसे वो बना हुआ है। तो उस केस में क्या होगा, कितने पॉलीएटॉमिक्स आयंस हमें चाहिए वो रिप्रेजेंट करने के लिए हम क्या करते हैं, अपने जैसे SO4 है, ये SO4 हमें कितने चाहिए, जैसे मान लो तीन चाहिए, तो उसको हमें इस तरीके से ब्रैकेट में रख करके नीचे नीचे लिखना पड़ेगा थ्री, ठीक है। तो ये जो नीचे थ्री लिखा हुआ है ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि कितने polyatomic ions of sulphate SO four हमें रिक्वायर्ड है, ठीक है। इसी तरीके से एग्जांपल देखो, M G O H whole twice, hydroxide, hydroxide के कितने पॉलीएटॉमिक आयंस होने चाहिए, दो होने चाहिए, तो दो को रिप्रेजेंट करने के लिए हमें इसमें ब्रैकेट में रखा और टू लिख दिया उसके नीचे। अगर मान लो हमें एक ही पॉलीएटॉमिक आयन चाहिए, है ना, तो अगर एक ही पॉलीएटॉमिक चाहिए, पॉलीएटॉमिक आयन हमें चाहिए, तो उसको ब्रैकेट में रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। ये अच्छे से समझ में आया। आज देखो, आज हमने इसके रूल्स देखे हैं कि क्या-क्या रूल्स हमें फॉलो करने हैं। नेक्स्ट क्लास में हम कुछ फॉर्मूले बना के भी देखेंगे। एक एग्जाम्पल मैं दे देती हूँ, जैसे मान लो देखो यहाँ पे समझेंगे, हाँ यहाँ पे मैं आपको देख ले दिखाती हूँ फॉर्मूला ऑफ हाइड्रोजन क्लोराइड। अगर आपको बोला जाए कि हाइड्रोजन क्लोराइड का फॉर्मूला बनाना है, ठीक है, तो हाइड्रोजन क्लोराइड का वैलेंसी सिंबल क्या है, एच, फॉर्मूला क्या है, क्लोरीन का फॉर्मूला का सिंबल क्या है, Cl है। दोनों की वैलेंसी आप टेबल में से चेक कर लोगे, दो, दोनों की वैलेंसी कितनी है, वन है, और यहाँ पे क्लोरीन की भी वन है। देखो चेक भी कर लोगे। हाँ यहाँ पे टेबल को देखो कैसे यूज करना है। हाइड्रोजन देखो उस पर कितना चार्ज है, एक पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है। ऐसे ही क्लोराइड को देखो, क्लोराइड पे कितना चार्ज है, नेगेटिव चार्ज है, कितना है, एक है, यानी कि हाइड्रोजन पे एक पॉजिटिव चार्ज, क्लोरीन क्लोराइड पे एक पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। यानी कि जो वन नंबर आया है उसको आपको देखना है। अब जो वन नंबर आया है उसको देखोगे, यहाँ पे वन, यहाँ पे वन है ना। तो अब क्या करना है, इन दोनों को अब इनको क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, यानी कि ये जो वन है इसको इसके साथ में मल्टीप्लाई कर दो, ये जो वन है इसको हाइड्रोजन के साथ में रखना है। जैसे हाइड्रोजन का कितना चाहिए, वन चाहिए, क्लोराइड, क्लोराइड का कितना चाहिए, वन चाहिए, दोनों का सेम ही है तो लिखने की जरूरत नहीं है, क्या आएगा, एच सी एल, ठीक है। ऐसे ही हाइड्रोजन सल्फाइड का भी देख लोगे, हाइड्रोजन का अभी वैलेंसी हमने देखी थी वन, ऐसे ही सल्फाइड सल्फर की वैलेंसी कितनी होती है, टू। अब दोनों को आपको क्या करना है, क्रॉस कर देना है, यानी कि हाइड्रोजन के साथ में कितने चाहिए, दो चाहिए, है ना, और सल्फाइड के कितने चाहिए, वन चाहिए। अब वन लिखने की जरूरत है नहीं, है ना, तो एच टू एस हमारा इसका फॉर्मूला बन गया। अच्छे से समझ में आया आपको? देखो ये चीज़ें हो गई।
ठीक है, एक और देख लेंगे, जैसे मान लो ये सोडियम ऑक्साइड है, ये देख लेते हैं सोडियम नाइट्रेट, एक पॉलीएटॉमिक आयन का एग्जांपल और देख लेते हैं। सोडियम का फॉर्मूला क्या है, Na, और इसकी वैलेंसी कितनी है, प्लस वन है, इसकी वैलेंसी कितनी है, पॉजिटिव है, वन है। ऐसे ही नाइट्रेट का सिंबल क्या है, NO3, इसका सिंबल क्या है, वन है, है ना, इसकी वैलेंसी क्या है, वन है। तो Na हमें कितना चाहिए, Na हमें कितना चाहिए, वन चाहिए। ऐसे ही NO3 हमें कितना चाहिए, ये भी हमें वन ही चाहिए। अब वन लिखने की ज़रूरत है नहीं, तो सिंबल क्या बना, NaNO3, ठीक है, सोडियम नाइट्रेट का CHEMICAL FORMULAE हमारा बन गया। तो इसी तरीके से आप जितने चाहो उतने फॉर्मूले आप बना सकते हो। तो आज हम इतना ही करेंगे, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। ओके, नेक्स्ट क्लास में हम डिस्कस करेंगे molecular mass and mole concept, ठीक है। Okay students, bye and take care.